मद्वदेश की आर्थिक राजधानी कहलाएं जाने वाले इन दोर में चुनावी बिगुल बच चुका है भाजपा ने कुछ उम्मिद्वार तैय कर दी हैं लेकिन कॉंग्रेस की तरफ से अब तक किसी को उम्मिद्वारी किसी की भी उम्मिद्वारी गोशित नहीं किया चाह क्रूशल मानी जाती है और कहा जाता है कि यहां से बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता पिछली बार भी आपने प्रयास किया था कि आपको दो नंबर से कॉंग्रेस उम्मिद्वार बनाएं तो वहां पर आप किसी को शिकस्त दे सके हैं वहां पर उस मेदान में जाकर लड़ सक में ने कि में तो कि छोटा से शिपाई हूं जब से क्वाग्रेस पार्टी में हूं सन उन्नीस तो इन्ठाणों से तब से मजबूत कारी करता के रूप में पार्टी ने जिम्मेदारी दी उसका निर्वन कर रहा हूं पार्टी ने मुझे टिकेट दिया 2009 में पार्षत के रूप में काम करा 14 में टिकेट दिया 2022 में पूर विधान सभादो के टिकेट अधानी कमल नाच जी ने उनी लोगों को दिये जिन लोगों के नाम को हम लोगों ने आगे बढ़ाया जो योग लोग थे बात बची पार्टी किसको टिकेट देगी नी देगी कौन चुनाव लड़े का वह विशेनी है विधान सभाद दो ने हम जैसे चुटे-चुटे कारी करता होने अधानी कमल नाच जी आधानी दिखविजाई सिंग जी के नेत्रत्तों में कम से कम यह है कि जिन लोगों की घमंड थे कि हम यह हैं और हम वह हैं और 91,000 और एक लाक और दो लाक वह जो जमीन गाड़ी से नीचे ने उतर थे उन लोगों की इसी इस्तिती निर्मित कर दी कि जब उनके पैर में भी लगी हो तो टेका लेले के घुमने लगे जिन लोगों की गर्दन नीचे नहीं होती थी निश्ची तुरूप से वह जनता की बीच में जाने लगे यह हमारी ताकत है और जिस तरीके से हम सब कारीकरता अच्ति जब नगरनिगम के चुनाओं में जीतते हो और उसके सासाथ एक जानकरी को बता दूमें कि जब नगरनिगम के चुनाओं होए एक पार्षाद को डोला एक महापॉर को डाला तो पूरे शहर में अगर कॉंघरस पार्टी कर वोड़ा सब दूर घटा पांच टमबर विदान सबा में 6,000 वोट बड़े और हमारी विदान सबा में हम हारे थे 22,000 से हम हारे 38,000 से लगब लगब 34,000 वोट कॉंग्रेस पार्टे के विदान सबा दो में बड़े जो सब लगता है कि वरतमान विदायके रमेश मेंदुला अब लोग उनसे उखता गए हैं क्या वो चेंज चाहते हैं आपको इसा लगता है कि सिर्फ चार वाड जित जाने से क्या विदान सबा जीती जा सकती है जो इश्वर ने दिया उसको ताकतवर तरीके से पूरा निष्ठा और सबरपन भाव से निभाव जनता आपके साथ खड़ी होगी आज मैं यह मैसूस करता हूं कि हमको कई इत्ता सा भी तनावनी इलेक्शन को लेकर हमको लगता सत्पतिशत कम से कम 25,000 वोटों सो चुनाव जीतेंगे और यह आने वाले समय में इंदोर की जनता और प्रदेश की जनता देखेगी के चिंटू चोकसे ने जो नगर निगम के आफिस में अर्शद भाई को बोला था वो सत्साबित हुआ आपको ऐसा नहीं लगता है कि विधान सभाद 2 में वापस रमेश में दोला ही आएंगे हो सकता है क्योंकि भाजपा आप तक के तय नहीं कर पाई कि विधान सभाद 2 से किसको मुका दिया जाए नया केंडिट आता है तो आपके लिए फायदे मंदे आप उनसे अच्छी फा जोगों के साथ सुगदूप के साथी है ऑने वाले समय में हम विधान सभा में क्या मचबूत स्टक्चर खड़ा करें इसको लेकर बात करेंगे विधान सभा में किस तरव से गुंडा गर्दी का ऊपका द,, प्रवाद करेंगे तो आठ दस वाड़ों में मुल्भूत सुईधाओं की कमी है उसको लेकर बात करेंगे एक स्पोर्ट कांप्लेक्स बहुत बड़ा होना चाहिए उसको लेकर बात करेंगे सुगनी देवी कॉलेज बंद होने की सिती में आ गया और आपने वहाई के लिए अ आने वाले समय में चन्दा खोरी से के से मुक्ष करें इसको लेकर बात करेंगे और आपका विविधायक, आपके गहरा के काम करेंगे इसको लेकर बात करेंगे कि 15 सालों में आदर्ण विदायक जी कौन सी गली में गये तो और किसकी समस्या समझे और किसकी समस्या को हल करा किसी बात नहीं है जिन्टु भाई में भी देख रहा हूं लंबे समय से जब से राजनीती में हो और मुझे भी तग्रीवन 25 साल पत्रकाईता में हो गए तो आपको एसे नहीं लगता है विदानसबा दो में काम तो हुआ एक समय था विदानसबा दो इसा कहलाता था मालवायम परदिसी पुरा इन इलाकों में कभी डेवलपमेंट नहीं देखा गया था लेकिन आपके भी पार्शे देखते विदानसबादों में आते हैं आपको यह नहीं लगता हुआ विकास कारे हुए तो है देखिए विकास निरंतर चलतीव प्रक्रिया जैसे बच्चा पेदा हो होना ही होना है लेकिन विकास सिस्टमिटिक होता है कि अविवस्थित विकास है विकास लोगों के घर जाके हो रहा है कि आप लोगों को घर बुला के कर रहे हो विकास में आप लोगों को सुद्ध पानी दे पा रहे हो कि ने दे पा रहे हो यह बड़ी प्रावलम है आज अ सूच में ही निया वार्ड यह मैं पहस cognitive है जा रहे जहां देखो वां पानी की आपार समस्या इंड़ी और सबसे बडहाँ बाध है और सबसे बड़ी बात है कि आदेरी विधायाएक जी पिछले 15 सालहों में मेरे खाल से पूरे चेतर में एक बार भी उन्हें ब्रहमणनी करा यह बहुत बड़ा मुड़्डा है पिछली बार तो महुन सेंगर जी को टिकेट दे दिया गया था लेकिन वो सिंधिया जी के साथ भाश्मा में शामिल हो गए क्या कॉंग्रस हाईकमान ने आपको हरीजंडी दे दिये आविधन सबाद 2 से चुनाव मिदान में उतरेंगे देखिए पार्टी ने मुझे पारशत के टिकेट दिये में को दिया राजु को दिया हम सब जीते मेरे को नगर निगम के नेता पर्तिपक्ष की दिम्मेदारी दी इश्वर के आश्रुवाद से मैंने उसको बखी बखुब और पुरीमांदार इसे निभाने की कोशिश कर चाहिए पार्टी जो तैए करेगी मुझे दे धे किसी और को दे जिसको देगी हम पार्टी के समर्पित कार्ता के दिम्में पार्टी के लिए काम करें इस बार कोई कांटा सामने नहीं आरहा है यानि ये माना जा सकता है कि आने वाले समय में कॉंग्रिस की विधानसवा 2 से प्रत्याश्शी कुरूप में चिंटू चोक से होंगे के मैं पसंद विशाल के साथ अर्शत खान